Hello everyone, welcome to BSC coaching. आज हम लोग polity के सेकेंड लेक्चर में आर्टिकल पाँच से लेके ग्यारह तक पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। सिटीजनशिप ऐसे भी आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा एग्जामिनेशन में, तो हम लोग जल्दी से पाँच से लेके ग्यारह तक के सभी आर्टिकल को यहाँ पर देख लेते हैं। तो शुरू करते हैं आर्टिकल पाँच से, ठीक है। पाँच में क्या लिखा हुआ है कि पाँच में बताता है कि इंडिया, इंडिया में जो भी नागरिक छब्बीस जनवरी दो हज़ार पचास तक जन्मे होंगे वो बाय बर्थ ही इंडिया के सिटीजन हो जाएँगे। तो आर्टिकल फाइव बाय बर्थ सिटीजनशिप देने की बात करता है, ठीक है। एक लाइन में बस याद रखना है, आर्टिकल पांच बाय बर्थ इंडिया के लोगों को सिटीजनशिप देने की बात करता है। दूसरा आर्टिकल सिक्स क्या कहता था, तो आर्टिकल सिक्स में दिया हुआ था कि ऐसे पर्सन जो पाकिस्तान से भारत आए थे, ऐसे पर्सन जो उन्नीस जुलाई नाइनटीन फोर्टी एट तक पाकिस्तान से भारत आ चुके हैं, उन्हें भारत की नागरिकता प्राप्त होगी, ऐसा कहता है आर्टिकल सिक्स, ठीक है। आर्टिकल सेवन ऐसे पर्सन के लिए था जो भारत से पाकिस्तान गए थे और पाकिस्तान से वापस इंडिया आए थे, तो उनके लिए कुछ संबंधित रजिस्ट्रेशन के साथ नागरिकता प्रदान करने की व्यवस्था करता है। तो ये आर्टिकल सेवन लिखा हुआ है कि right of citizen of certain migrant to Pakistan, ठीक है। ऐसे ऐसे भारत के नागरिक जो पहले तो पाकिस्तान चले गए थे, पाकिस्तान गए थे और बाद में क्या आए थे, भारत लौट आए थे, इस तरीके को भी ना, इस तरीके के लोगों को भी नागरिकता प्रदान की गई थी आर्टिकल सेवन के तहत, ठीक है। तो आर्टिकल फाइव बाय बर्थ सिटीजनशिप देने की बात करता है। आर्टिकल सिक्स पाकिस्तान से आए लोगों को, भारत में आए लोगों को बा, बात करता है। आर्टिकल सेवन जो पहले पाकिस्तान से, भारत से पाकिस्तान चले गए और फिर लौट करके कहाँ आ गए, भारत आ गए, उन्हें आर्टिकल सेवन के तहत नागरिकता दी जाती है। आर्टिकल एट, भारत के कुछ लोग विदेशों में रह रहे थे आजादी के समय, तो एनआरआईज को भी तो नागरिक, नागरिकता देना होगा। तो भारत के वैसे लोग, वैसे भारतीय मूल के लोग जो, जो विदेशों में रह रहे थे, उन्हें भी कुछ शर्तों के साथ आर्टिकल एट के अंदर नागरिकता प्रदान की गई थी, इसे याद रखेंगे। आर्टिकल नौ, ना, नाइन से नॉट से याद रखेंगे, नौ और नॉट है ना। आर्टिकल नौ, नौ से क्या याद रखना है, नॉट। अभी ऊपर में जितने भी आर्टिकल है पांच से लेके ग्यारह तक में सिटीजनशिप जो भी प्रोवाइड किया गया है, अभी तक पांच पढ़ा हम लोगों ने, ठीक है, पांच पढ़ा, छह पढ़ा, सात पढ़ा, आठ पढ़ा। इसमें क्या कर रहा है, नागरिकता देने की बात हो रही है, जबकि नौ में क्या है, नौ से नॉट कि कैसे भारत की नागरिकता ले ली जाएगी या छीन ली जाएगी। तो अगर कोई भी व्यक्ति स्वेच्छा से नागरिकता छोड़ता है भारत की, तो नौ जो है उसको बताता है कि उससे नागरिकता छीन ली जाएगी, ठीक है।
तो नौ है कि किस तरीके से खुद से छोड़े या विदेशी राज्य की नागरिकता ग्रहण करे, दोनों ही शर्तों पर भारत में क्या करेगा, आर्टिकल नौ के तहत नागरिकता वापस ले ली जाएगी, ठीक है। नौ हो गया, दो ही आर्टिकल बचा हुआ है, आर्टिकल 10 और आर्टिकल 11। आर्टिकल 10 क्या बताता है आपको कि पार्लियामेंट, पार्लियामेंट जो आपके नागरिकता को सुनिश्चित कौन करेगा, संसद, ठीक है। संसद जो है आपके नागरिकता को बनाए रखने का काम करेगा, ठीक है। संसद के अलावा कोई भी जो है नागरिकता आपका छीन नहीं सकता, यह है आर्टिकल 10। और नए कानून, नए कानून जो है नागरिकता संबंधी कोई भी कानून, कोई भी अधिकार बनाएगा कौन, तो पार्लियामेंट। ये भी आर्टिकल 11 में लिखा गया है। तो आर्टिकल 10 और आर्टिकल 11 दोनों ही पार्लियामेंट के पावर को बतलाता है। एक बतलाता है कि जब तक पार्लियामेंट जो कानून है उसके तहत आप नहीं आते तब तक आपसे नागरिकता नहीं छीनी जाएगी, ठीक है, 10 में। और आर्टिकल 11 क्या बोलता है कि संसद ही नागरिकता संबंधी नए कानून को क्या करेगा, बनाएगा। तो आई होप कि 5 से लेकर के 11 तक के आर्टिकल को आप लोग अच्छे से याद करेंगे, एकदम एक एक वर्ड में याद रखें। 5 बाय बर्थ नागरिकता प्रदान किया गया, सिक्स, सिक्स पाकिस्तान गए जो ऐसे लोग जो पाकिस्तान से भारत आए थे उनके लिए नागरिकता, 7 ऐसे लोग जो इंडिया से पाकिस्तान चले गए फिर पाकिस्तान से इंडिया आ गए उनके लिए नागरिकता, आठ, आठ कोई फोर एनआरआई विदेशी लोगों के लिए नागरिकता, नौ, नौ से नॉट, ठीक है, कि भारत की नागरिकता छीन ली जाएगी अगर आप दूसरे देश की नागरिकता को स्वीकार करते हैं या स्वेच्छा से छोड़ते हैं, ठीक है। 10 संसद ही आपकी नागरिकता संबंधी अधिकारों को छीन सकती है, और 11 नए कानून जो है वो संसद ही बनाएगी नागरिकता संबंधी। तो आई होप समझ में आया होगा। Thank you.